हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल एक्जैमिसिटी जोन और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कंट्रोल यूनिट और अरित्मेटिक लॉजिक यूनिट के बारे में जो की सीप्यो के मेंन कॉंपिनेंट्स होते हैं तो CPU क्या होता है इसकी वीडियो में अल्रेडी अप्लोड कर चुकी हूँ अगर आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक पिल जाएगी आप वहां से जाके डिरेक्ली देख सकते हैं तो आईए आज की वीडियो को शुरू करते ह सबसे पहले में बात करूंगी कि गया होता है उसके बाद में बात करूंगी कि ALU क्या होता है जैसे कि मैंने कहा था कि CPU के मेन कॉम्पोनेट्स होते हैं Control Unit और ALU तो Control Unit का क्या काम होता है ये ALU को Input Output Device को Computer की Memory को बताता है कि जो भी Instructions दिये गए हैं उनको किस सरीके से Respond करना है उनको किस सरीके से Answer करना है ये काम करता है Control Unit, Control Unit खुछ से कोई Processing का काम नहीं करता है बलकि ये जो Processing का काम हो रहा होता है उसे control करना उसे direct करना कि क्या काम करना है कप करना है ये सारी चीजे जो होती है वो control unit करता है ये ALU को बताता है कि उसे क्या काम करना है जो भी instructions को दिये गये हैं उस पर कैसे काम करना है कैसे उसको answer करना है respond करना है ये सारा भी जो चीजें हैं ALU को बताना ये control unit करता है साथ में ये सभी कामों को अच्छी तरीके से करवाने का काम करता है तो जो भी instructions दिये जाते हैं उन पर processing होती है उसके बाद final result हम तक पहुशता है तो ये सारे जो processing का काम है उसको direct करना, control करना तो ये main काम होता है control unit का जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि control unit खुद से कोई भी processing का काम नहीं करता है ये जबकि जो processing का काम हो रहा है उसे direct करना, control करने का काम करता है जैसे मैंने आपको कहा था कि ALU को बताता है कि उसे कब क्या काम करना है जितने भी devices से उनको instruction देता है कि उन्हें कब कौन सा काम करना है तो ये सारे काम किसके होते हैं control unit के इसलिए processing का काम जो होता है वो control unit नहीं करता है जबकि processing के कामों को पूरा करने के लिए उनको direct करना उनको control करने का काम कब कौन सा काम करना है किस टाइम पर करना है किस डिवाइस को क्या काम करना है तो यह सारे चीज़े कौन करता है इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो computer system में जो control unit का क्या काम है तो control unit manage करता है, coordinate करता है, direct करता है सारे operations को जो की perform किये जाते हैं computer system के जितने भी components हैं उनके द्वारा, जैसा कि मैंने आपको बताया था blog diagram में अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के description box में आपको link पिल जाएगे काम हा है वह यूजर तक पहुच जाता है तो यहां पर control unit का क्या काम होता है तो control unit चो output होता है उसको जो ب히 processing का काम हुआ वहाँ से जो output मिला यह हम क्या सकते है जो process data है उसको भेचता पास इस्टोरेज यूनिट के पास भीजने के बाद वहां से जैसे मैंने कहा था कि इसको भीजता है और पूट डिवाइस के पास और वहां से जो रिजल्ट होता है वो यूजर तक पहुच जाता है तो दो इसका क्या यहां पे काम है कि प्रॉसेसिंग के बाउट जो भी इन रिजल्ट है वो हमें मिल जाता है तो यह सारा काम कौन करता है कंच्रोल यूनिट अब बात कर लेते हैं एल्यू के बारे में यह भी सीप्यों का बहुत इंपॉर्टन कॉम्पोनेंट है एल्यू का पूरा नाम होता है एरित्मैटिक लॉजिक यूनिट जैसा कि आप इस चाहिए वह अरिफ्मैटिक यूनिट परफॉर्म करती है उसी तरीके से जो एल्यू की लॉजिक यू्निट होती है वह ओ逗 पर itself और स्परल करती है इसमें कौन कौन से 大家好 आते हैं जैसे ग्रेटर धैन लेस जैन इकवल तू यह सारे ऑपरेशन आते हैं जो की एल्यू की बड़ा है कौन बराबर है तो इस तरीके के जितने भी logical operations होते हैं वो ALU की logic unit perform करती है इन शोर्ट हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि ALU दो unit में Divide होता है एक होता है arithmetic unit एक होता है logic unit ALU की जो arithmetic unit होती है वो arithmetic operations को perform करती है कौन कौन से operations होते हैं जो मैं आपको पहले पता चुकी हूँ उसी तरीके से जो ALU की logic unit होती है वो logical operations को perform करती है जो भी data है वो जाता है जब ALU के पास भीजा जाता है तो वहाँ पे उसकी processing होती है और processing के बाद जो भी result मिलता है वो जाता है storage unit के पास और वहाँ से final result output device के through user तक पहुँच जाता है तो ये होता है ALU की काम तो friends ये थी हमारी आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा अगर आपने subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लीजे और bell icon को जरूर प्रस कर दीजेगा जिससे जो भी notifications होंगी आगे जो भी हम वीडियो अप्लोड करेंगे उनकी आप तो पहुशती रहेंगी और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा तो thanks for watching friends and have a good day